Hello parents, how are you? आज मैं आपको U K G syllabus 2020 to 21 की जानकारी दूंगा, जिसमें इंग्लिश, मैथ और जनरल अवेयरनेस का पूरा कोर्स जो कि पूरे वर्ष पढ़ाया जाना है उसकी जानकारी दूंगा। प्रिय अभिभावक महोदय, बच्चा आपके पास है, काफ़ी दिनों का गैप हो रहा है और अभी भी हो सकता है कि एक एक आध दो महीने का गैप रहे। बच्चा जब एलकेजी पास करने के बाद यूकेजी में जाता है तो इन चीज़ों की स्टडी वो प्रारंभ करेगा। उसके पहुंचने के पहले यदि आप ये सब चीज़ें घर पर बताएंगे तो निश्चित रूप से बच्चा का लय बनी रहेगी और जब वो विद्यालय पहुंचेगा तो उसको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले आपको लेटर्स बताने हैं जो कि स्मॉल और कैपिटल और स्मॉल लेटर्स हैं, वो आपस में कैसे रिलेटेड हैं, उनकी पहचान करानी है आपको, आइडेंटिफिकेशन कराना है। साउंड ऑफ लेटर्स, प्रत्येक लेटर्स का कौन सा साउंड है, object related to the letters, किस लेटर से कौन सी चित्र अर्थात उनके ऑब्जेक्ट बना करके और लेटर्स का आपस में रिलेशन मैचिंग आप करवाइए। वॉवेल्स एंड कंसोनेंट, आखिर स्वर और व्यंजन कौन कौन से हैं, वॉवेल्स और कंसोनेंट। प्रयास करिएगा कि उनको इंग्लिश के वर्डों का यूज़ कराइए, वॉवेल्स और कंसोनेंट। इसके बाद आपको वॉवेल्स और उनसे बनने वाले जो वर्ड हैं उनकी नॉलेज कराना है, अर्थात सीबीसी के तरीके से आप प्रैक्टिस कराते हैं, जैसे सी फॉर कंसोनेंट और we for vowel और फिर कंसोनेंट, अर्थात पहला स्वर, पहला व्यंजन हो, कंसोनेंट हो, इसके बाद वॉवेल्स हो, फिर कंसोनेंट हो। जैसे सी ए पी कैप, तो सी कंसोनेंट है, ए वॉवेल्स है और पी भी कंसोनेंट है। तो ये सी बी सी पैटर्न के जितने भी वर्ड हैं इनकी आप घर पे प्रैक्टिस करा सकते हैं। आर्टिकल्स ए एन दा, कब ए का प्रयोग होता है, कब एन का प्रयोग होता है, इसकी भी जानकारी बच्चे को पहले से हालांकि कराई गई है, लेकिन कोई भूलने ना पाए, इसकी प्रैक्टिस आप घर पे कराइए। This that कब यूज़ होता है, पास की वस्तुओं के लिए दिस और दूर की वस्तु के लिए दैट, और उसी का जो प्लूरल फॉर्म में होता है वो दीज और those. One many, ordinary positions and rhyming words, ये सब चीज़ों की प्रैक्टिस आपको करानी है। मैं इसके बाद, इस सिलेबस के बाद यू के जी का एक वर्कशीट भी जारी कर रहा हूँ, जिसमें इस वर्ड, इससे संबंधित सारी चीज़ें होंगी। आप उसकी प्रैक्टिस घर पे कराइएगा, जिससे कि बच्चे की प्रैक्टिस जारी रहे और आपको भी पढ़ाने की जानकारी हो सके।
इसके बाद आपको रीडिंग करवानी है, वर्ड्स एंड सेंटेंस, छोटे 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 वर्ड बना करके और उनके छोटे से सेंटेंस बना करके उनकी रीडिंग कराएं। Flash card, oral instructions, story telling and conversions. छोटी छोटी स्टोरी कैसे कही जाती है, कन्वर्जन आप आपस में बातचीत कैसे की जाती है, ओरल इंस्ट्रक्शन मौखिक रूप से भी कई चीज़ें आपको बतानी है, picture composition, making sentence with certain word, कुछ निश्चित शब्दों के द्वारा वाक्य कैसे बनाए जाते हैं ये बताना है, use of in, on, under and above आदि की प्रैक्टिस। इसके बाद मैथ की जहाँ तक बात है तो प्री मैथ कंसेप्ट जो कि आपने छोटे क्लासेस में एल के जी में पढ़ा हुआ है, U K G में जाते ही आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करनी है। सेम एंड डिफरेंस, कैसे एक से हैं, कैसे अलग-अलग हैं, big small, tall short, more less, heavy lights, in और आउट, थिक और thin, right left, front back, top bottom. ये आपस में बच्चे को इतनी जानकारी होना चाहिए, उनके फिगर बता करके, उनकी पिक्चर्स बता करके आपको ये बताना है कि टाल और शॉर्ट कौन है। आप पिक्चर दिखाइए, चित्र दिखाइए और उसमें बताइए कि ये टाल है और ये शॉर्ट है। इसी तरीके से जितने भी मैंने यहाँ पर प्री मैथ कंसेप्ट बताया है, ये आपको फिगर बता बता करके, बता करके, चित्र बता बता करके आपको इनकी प्रैक्टिस करानी है। जहाँ तक नंबर्स की बात है, आपको वन से लेकर के हंड्रेड के नंबर्स आप एल के जी में पढ़ चुके होते हैं। U K G में आपको वन से लेकर के टू हंड्रेड तक के नंबर्स की जानकारी करनी है कि आखिर वो कैसे लिखे जाते हैं, काउंट करना, उनको गिनना, उनको लिखना, उनके पहले अर्थात before, after, between numbers one to two hundred, forward counting, forward माने उसके आगे आने वाले, जैसे टू से आगे थ्री, थ्री से फोर, फोर से फाइव, इस तरीके से। बैकवर्ड काउंटिंग माने होता है उल्टी गिनती, हंड्रेड से लेके वन तक है। नंबर्स नेम भी आपको वन से लेके हंड्रेड तक बताना है, क्योंकि वन से लेके ट्वेंटी तक आप एल के जी में जान चुके हैं। नंबर्स नेम से मतलब हमारा उनको one O N E, one T W O two, इस तरीके से आपको इनको बनाना है। स्किप काउंटिंग से तात्पर्य है हमारा कि टू के बाद टू टू की यदि करना है तो जैसे फोर लिखा हुआ है तो टू की सिक्स, एट और थ्री, थ्री के डिफरेंस में बताना है, फोर के डिफरेंस में बताना है एंड फाइव के। These are called the skip counting. Pictures addition, चित्रों को देख देख करके ऐड करना। वन डिजिट एडिशन अर्थात एक अंक को कैसे जोड़ा जाता है। इसके बाद पिक्चर के द्वारा ही, चित्रों के द्वारा ही सब्ट्रैक्शन भी बताना है। वन डिजिट का सब्ट्रैक्शन, टाइम एंड मनी, समय और पैसे, आखिर कौन कौन सी करेंसी, किस तरीके से हम समय को देखते हैं, किन किन करेंसी के, किन किन नोटों का, किन किन के कॉइन्स का हम यूज़ करते हैं, इसकी जानकारी होनी चाहिए। सिंपल एडिशन और सब्सट्रैक्शन यूजिंग ऑब्जेक्ट्स, वस्तुओं के द्वारा, चित्रों के द्वारा हम सिंपल एडिशन और subtraction, putting greater than, less than, equal to, ये जो साइन होते हैं इसकी भी जानकारी चित्रों के द्वारा हमको बच्चों को करानी है। Addition and subtraction without carry, बगैर कैरी के जोड़ और घटाना अर्थात एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। इसके बाद लास्ट में आपको शेप्स नेम बताने हैं कि आखिर सर्किल शेप चित्र बनाए जाएं और बताया जाए कि सर्किल क्या है, स्क्वायर क्या है, रेक्टेंगल क्या है, ट्रायंगल क्या है, सेमी सर्किल और ओवल एंड डायमंड। इस तरीके से यदि हम अपने बच्चे को मैथ की प्रैक्टिस कराएं तो बच्चा जब स्कूल पहुंचेगा तो दिक्कत महसूस नहीं करेगा। वही हमारा दायित्व भी बनता है कि घर पर हम अपनी जिम्मेदारियां निभाएं। My self अर्थात बच्चे अपने बारे में कुछ जानें, जैसे पार्ट ऑफ the body, उसकी फैमिली में कौन-कौन से सदस्य हैं, my name, उसका नाम क्या है, स्कूल का नेम क्या है, और हमारी बॉडी में कौन-कौन से सेंस ऑर्गन्स हैं अर्थात संवेदन अंग हैं। जलवायु एटमॉस्फेयर में कौन-कौन से सीजन होते हैं, समर, विंटर, रेनी, कौन-कौन से ट्रांसपोर्ट होते हैं अर्थात लैंड पर, ज़मीन पर चलने वाले साधन, वाटर ट्रांसपोर्ट और एयर ट्रांसपोर्ट। इनके चित्रों के द्वारा आपको बताना है कि आखिर लैंड ट्रांसपोर्ट में बस है, ट्रेन है, रिक्शा है, साइकिल है, वाटर में कौन-कौन से चलते हैं, एयर में कौन-कौन से चलते हैं। तो ये land transport, water transport and air transport. इसके बाद आपके आते हैं एनिमल्स, अर्थात वाइल्ड, वाइल्ड एनिमल्स कौन है, domestic pet animals and their sound, अर्थात जो जानवर हैं उनसे संबंधित उनके साउंड्स बताने हैं। और animals and their young, young ones, जानवर और उनके बच्चे, क्योंकि एनिमल्स, उनके एनिमल्स जो एनिमल्स हैं उनके बच्चों को क्या कहते हैं, उसका नॉलेज आपको चित्रों से होना चाहिए। Living and non living things, और जीवित और जो मृत थिंग्स हैं अर्थात नॉन लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स, विभिन्न चित्रों को बता करके आप उनको नॉलेज कराएं। इनमें से कोई ऐसी चीज़ कठिन नहीं है जो हम आप नहीं करा सकते हैं। इनके पास बुक्स भी है, आप सिलेबस देख करके बुक्स की हेल्प लेकर के आप बच्चे को प्रैक्टिस करा सकते हैं। और बहुत जल्दी ही मैं यू के जी का एक वर्कशीट जो कि इस कोर्स से रिलेटेड है वो आपके पास जारी करूँगा, जिसकी सहायता से आप एल के जी, U K जी या नर्सरी के बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं और अपने दायित्व को निभा सकते हैं। और बच्चा जब स्कूल में पहुंचेगा तो उसको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि जब बच्चा दो या तीन महीने के गैप के बाद जब स्कूल पहुंचता है तो उसको बड़ी हेजिटेशन होती है। यदि आप इस तरीके से घर पर पढ़ाएंगे तो बच्चे को एक हैबिट बनी रहेगी, एक आदत बनी रहेगी। बहुत जल्दी ही एक सीट, वर्कशीट मैं आपके पास भेज रहा हूँ। धन्यवाद।